पागते दोस्तों यूट्यूब चैनल अक्षच हेल्थ पर मैं हूँ आपके साथ आपका दोस्त फार्मसस्ट विपलतियागी कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब अच्छे हूँ दोस्तों अच्छी सेहत के लिए हम क्या कुछ नहीं करते हैं लेकिन सही खान पान के साथ कुछ ऐसी बाते भी हमें ध्यान रखनी चाहिए जिसका सीधास हमारी हैल्थ पर पड़ता है दरसल हम में से ऐसे कई लोग हैं जो दोपहर के खाने के बाद कुछ ऐसा कर जाते हैं जो की सेहत के लिए र cono कार्थ होता है okay दो क्या क्लतियां है इस बीडियों में चलिए जानते पहले गलती यह है कि आपने सुना होगा कि खाने की एक्टम बाद पानी नहीं पेना चाहिए अगर आप इसका पालं करते हैं तो ठीक है लेकिन अगर नहीं करते हैं और पानी पी लेते हैं तो ध्यान रखें कि कभी ठंडा पानी ना पिए खाना खाने के बाद यह पाचन बिगाड़ सकता है अगर आपको पानी पीना ही है तो गुन-गुना पानी पीए और वो भी बहुत कम मात्रा में यह पाचन को और बहतर करेगा दूसरे नमबर पर जो गलती है वो आती है कि खाना खाने के बाद चाई या काफे पीना अगर आपको पसंद है तो अफसोस की बात है यह आपकी बहुत बड़ी गलती है क्योंकि इसके सेवन से शरीर आहार में मौझूद आईरन को अफशोशित नहीं कर पाता और नहीं प्रो यह भी आपकी गलती है खाने के बाद कुछ देर रेस्ट करें उसके बाद ही एक्टिव है वह भी धीरे धीरे और नमबर चार की गलती है कि खाने के बाद कुछ घंटों तक फल जूस या अन्या कोई भी खाद्यपदार्थों का सेवन ना करें यह आपके पाचन की प्रक्र या रुक जाती है और नया खाना शरीर में जाने लगता है और आखरी जो गलती है वो यह है कि खाना खाने के बाद लेटना भी ठीक नहीं है सिर्फ आपको रेस्ट करना है आराम से बैठना है नहीं आपको धुम्रपान का सेवन करना है यह तेजी से आपके भाचन तंत्र और शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है उमीद है दोस्तों कि आज की वीडियो की जानकर यह आपको पसंद आई होगी अगर आज की वीडियो के जानकर यह आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ शोशल मीडिया पर शेयर कर दीजिए मिलते अगली वीडियो के साथ तब तक आप बने रहिए यूट्यूब चैनल अक्षच हेल्थ के साथ खुश्रे ये मुस्कुराते रहिए जैहिर वन्दे मत्रम